तो hey guys welcome back to my another video. मैं पल्लवी पल्लवी के साथ आज का रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। सच में मैं बोलूँ ना, सच बोलती हूँ भाई, दुनिया में आंधी आए, तूफान आए, इधर से उधर हो जाए धरती, मगर ब्लॉग टाइम पे पड़ना चाहिए। वैसे तो मैं किसी के कभी भी रिएक्शन देती हूँ तो मैं बस रिएक्शन तक एक लिमिट तक बातें करती हूँ कि भाई बुरा ना लगे। आप लोग मेरा रिएक्शन देखते हुए होंगे और कभी मुझे इतना कोई बोलता भी नहीं कि दीदी आप गलत रिएक्शन देती हो या आपके बोलने का अंदाज गलत होता है। आप सोचो, आपके अगर मैं आपसे एक बात पूछती हूँ, अगर आपके घर में प्रॉब्लम रहेगा, जिस हिसाब से sachin manisha ने पोस्ट किया, अगर आपके रिलेटिव या आपके पहचाने आपके घर में कोई ऐसी बात करता है तो क्या आपको भूख लगेगा या कोई आपको कोई काम करने का मन करेगा? सच बोलूँ, मैं आज जब पोस्ट देखी थी sachin manisha का ना, मैं सोती हूँ दिन में, लेकिन मेरा नींद उड़ गया था उस टाइम कि भाई इतना बड़ा डिसीजन। और मैं देखी उनके पोस्ट के बाद वहीं पे आता है उनकी माँ का वीडियो, अपना दिखा रही थी शीश महल, हमारा जो शीश महल है, यूट्यूब के कमाई से शीश महल बनाए। मैं नहीं बोलती कि ब्लॉग मत डालो, मगर सिचुएशन के इंसान को समझना चाहिए। जहाँ पे प्रिंस वीडियो, अभी प्रिंस का मैं वीडियो देखी जस्ट दस मिनट बीस मिनट पहले उनका प्रिंस का वीडियो देखी, मुझे लगा कहीं ना कहीं प्रिंस के वीडियो से हमें कुछ जानकारी मिलेगा। प्रिंस का भी वीडियो देखी, चलो कम से कम प्रिंस कितना भी बुरा उसको बोलते हैं, बुरा बेटा नहीं रहता, बुरा फैमिली वाले उसको बनाते हैं, तो कम से कम प्रिंस घर जा रहा है। जहाँ पे प्रिंस ने बताया कि बातें कुछ हो गई हैं, हुई हैं कुछ बातें, वो चाहता तो कंटेंट बना बना के इस पे बोलता है, मगर प्रिंस ने ये बोला कि आप लोग को पता ही होगा जो बातें हुई हैं आपको सबको पता ही चल गया है, लेकिन अभी थोड़ा घर पे ठीक है, बातें हो रही हैं, नॉर्मल है। सचिन को लेके बोला कि मतलब शायद sachin manisha में झगड़ा हो गया। मुझे बस एक ही माइंड में बात आ रहा है, मनीषा का वो वीडियो क्यों डिलीट हुआ? मनीषा का तीन वीडियो डिलीट हुआ है, एक पार्टी का वीडियो डिलीट हुआ जो अपनी शायद प्रिंस अपने दोस्त के पार्टी में गए थे, एक वीडियो अभी जो भोजपुरी कलाकार के साथ था वो मनीषा का वीडियो डिलीट नज़र आ रहा है, और एक पाँच घंटा पहले पड़ा था वो लगभग वीडियो डिलीट है। तीन चार वीडियो मनीषा का डिलीट हुआ, बाकी सारे वीडियोस हैं। वहीं पे प्रिंस का कहना है कि मुझे कोई भी रिएक्शन वीडियो बनाता है बोले मगर नाम लेके। सच में यार मैं बोलती हूँ, जब खुद को पता है कि हम गलत नहीं कर रहे हैं तो किसी का नाम लेके बोलने में क्या प्रॉब्लम है। मैं जिसका वीडियो बनाती हूँ मैं प्रॉपर उसका नाम लेती हूँ, क्योंकि मुझे पता है मैं गलत रिएक्शन नहीं दे रही हूँ। तो मैं हर रिएक्शन चैनल वालों को बोलना चाहूँगी, शायद मेरी बातें उनको बुरी भी लगे अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं। जब आपको कॉन्फिडेंस है खुद पे कि आप सही बोल रही हैं तो किसी का नाम बिल्ली गोजर चमगादड़ ये सब नहीं गाल कालिया या मतलब गलत गलत शब्द नहीं बोलना चाहिए, उसका नाम लो।
वीडियो बनाओ। अगर आप कॉन्फिडेंस है कि भाई हम सही है तो प्रिंस की देखो ये बात तो बिल्कुल सही है, ज़रूरी नहीं कि बंदा हमेशा गलत रहे। उसने ये बात बोली कि देखो हमारे पे रिएक्शन बनाना है, आप बिंदास बनाओ, लेकिन नाम गलत मत लो। काली कलूटी उसकी वाइफ को भी बोल देते लोग, तो सच में यार नहीं बोलना चाहिए। रंग रूप भगवान की देन है। आज मुझे ये तन गोरा मिला है, अगले जन्म में मुझे काला मिले या मुझे इंसान का तन ही ना मिले, हो ये भी हो सकता है। तो प्रिंस ने बोला मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, रिएक्शन भर भर के बनाओ, लेकिन मेरा नाम जो है वो लेके बनाओ, सारे रिएक्शन चैनल को नहीं बोला। वहीं पे रंजना भी थी और कोई खुशखबरी की बात कर रहे थे। इन लोग को देखो, मैं ये इस टाइम पे इस टाइम पे बोलूँगी, इनको अपने खुशखबरी की बात पड़ी कि एक गुड न्यूज़ भी है। इतना बड़ा घर में सैड न्यूज़ चल रहा है, उनको भी खुशखबरी की बात जब पड़ी है तो भाई चलो उनका कंटेंट है। तो प्रिंस का कहना मैं घर जा रहा हूँ, चलो अच्छी बात है, कम से कम वो इस सिचुएशन में घर तो जा रहा है, ये नहीं है कि भाई हम अलग हो गए। देखो यही होता है खून का रिश्ता, बोलना और करना अंतर होता है। प्रिंस ने अभी कल क्या बोला था कि हमको उनसे मतलब नहीं है, हम घर नहीं जाएंगे, लेकिन देखो होता है ना भाई फैमिली जो भी होता है चीज़ फैमिली फैमिली, तो प्रिंस ने डिसीजन लिया कि हम घर जाएंगे, बहुत अच्छी बात। लेकिन सच बोलूँ सारे बवाल की जड़ उनकी मम्मी है। जो भी उनके घर में बवाल होता है भाई भाई या बहन और भाई में या मतलब किसी से भी, वो चाहती ना सब अच्छा करके रखती। क्यों? क्योंकि मैं आज उनको अच्छे से जान गई कि उनको पैसे से बढ़ के शायद दुनिया में कोई भी चीज़ नहीं है। इतना प्रॉब्लम है उनके घर में, लेकिन वो अपना वीडियो टाइम से डाल के और उसमें कमेंट का एक जवाब दी। किसी ने, मैं कमेंट लगा दूं, किसी ने बोला सचिन को लेके वो आपका फ़ोन नहीं उठा रहे तो आप उनसे बात करिए, तो जिस पे उन, उन्होंने एक रिप्लाई दिया कि वो लोग घर आ रहे हैं, मनीषा और सचिन शायद अम्बाला के लिए जा रहे थे, कहाँ जा रहे थे मुझे इतना मतलब पता नहीं, मैं उनका पूरा रोज़ डेली का ब्लॉग नहीं देखती, मैं झूठ नहीं बोलूँगी। तो वो लोग सचिन और मनीषा घर आ रहे हैं, शायद अब कोई डिसीजन लेंगे। लेकिन मान लो उन लोग के बीच में कोई ऐसी बात चल भी रही थी तो धड़ाके से देखो एक बार नाम बिगड़ जाता है ना तो वो नाम बनता नहीं। धड़ाके से ऐसा पोस्ट कौन करता है कि हम लोग अलग हो रहे हैं, चैनल टर्मिनेट कर रहे हैं, ये चीज़ नहीं करना चाहिए। इसके पहले के ब्लॉग में आ, मैंने एक शब्द बोला था जिसमें कि यूट्यूब पे अपना हम लोग वीडियो दिखाना स्टार्ट करेंगे घर का। पैसा तो बहुत है, इतना पैसा है कि एक साल में कोई करोड़पति हो सकता है। घर का झगड़ा लड़ाई झूठा झूठा कंटेंट बना के, लेकिन एक चीज़ नहीं रहेगी, क्या नहीं रहेगी, इज्जत नहीं रहेगी।
तो वही चीज़ हुआ, जो भी बची खुची इज्जत थी इस पोस्ट के वजह से शायद उनकी वो भी चली गई। और पब्लिक देखो यही बोल रहा है ना, ये लोग बस व्यूज़ के लिए, अगर ये लोग सच में भी ये पोस्ट किए ना उसको भी सब पब्लिक सहानुभूति नहीं दे रही, यही चीज़ बोल रही है व्यूज़ के लिए सारा इनका चक्कर है कि इनका व्यूज़ कम हो गया था, ये सब चीज़ें करेंगे तो चल बढ़ जाएगा। देखो यही होता है ना एक भरोसा, अगर एक बार हम कोई चीज़ झूठ बोल के पब्लिक को उल्लू बना के कुछ चीज़ें कर देती ना तो एक बार इंसान का भरोसा टूट जाता है तो वो चीज़ नहीं बन पाता। तो यही prince raj sachin की फैमिली कर चुके हैं, एक बार प्रैंक किए थे जिसकी वजह से पब्लिक का भरोसा टूट गया। वो सच भी बोल रहा है तो सबको लग रहा है झूठ बोल रहे हैं। वहीं पे मैं उनकी माँ को एक बोलना बात बोलना चाहूँगी, कम से कम इंसान आप इतना आपका एज हो चुका है, आप उम्र में इतनी बड़ी हैं, मैं आपके आगे बहुत छोटी हूँ, मैं आपको कोई नीचा नहीं दिखाना, बस एक शब्द बोलना चाहूँगी कि समय के हिसाब से अगर इंसान रहे ना तो उसी में उसकी भलाई है। अगर आप एक दिन ब्लॉग नहीं डालती, अगर आप ब्लॉग भी डाल रही हैं तो कुछ उस चीज़ से रिलेटेड डालती तो पब्लिक को अच्छा लगा लगता कि चलिए आप कुछ बता रही हैं, लेकिन आप अपना ब्लॉग दिखा रही हैं, घर का होम टूर करवा रही हैं, ये फ्लैट वो फ्लैट दिखा रही हैं, आप ये फ्लैट दिखा रही वो फ्लैट दिखा रही हैं, तो वो चीज़ देखो पब्लिक को पसंद नहीं आई। आप तो उनकी माँ हैं, आप जितना परेशान नहीं हैं उससे ज़्यादा पब्लिक परेशान है sachin manisha के लिए, सच बोल रही हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है। तो चलिए, आपको मेरी बातें बुरी लगी हो तो उसके लिए दिल से सॉरी मैं बोलती हूँ, क्योंकि मुझे किसी का ऐसा दिल दुखाने का कोई शौक़ नहीं है, ना किसी अपशब्द बोलने का। जो मेरे मन में था मैं वही बोली। तो मैं चाहूँगी कि आप अपनी बहू बेटे को अच्छे से समझाइए, कुछ दिन ब्लॉगिंग से दूर रह के अपना मतलब परिवार को जोड़िए। जैसे एक होता है इंसान परिवार को जोड़ने की कोशिश करता है, हर घर में होता है कुछ ना कुछ, हर पति पत्नी में होता है। ऐसा नहीं बोलूँगी मेरे पति में मेरे में लड़ाई नहीं होता, मेरे परिवार में, हर घर में होता है, मगर उस घर हर चीज़ को सोशल मीडिया पे ला के परोसेंगे ना तो पब्लिक उसको खाएगी। तो यही है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर channal को सब्सक्राइब करिएगा और आपको कहाँ मेरी बातें बुरी लगी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं एक परफेक्ट रिएक्शन वीडियो बनाने की कोशिश करूँ ताकि पब्लिक के दिल में अपनी जगह बना सकूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।